ऑफ physics में आप सबका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज आपने पढ़ना है which bulb will glow brighter, कौन बल्ब अधिक चमकेगा। ठीक है बच्चों, तो बल्ब का चमकना, बल्ब का चमकना, ठीक है बच्चों, किस कारण से बल्ब चमकेगा, ठीक है बच्चों, ये निर्भर करता है कि एक सेकंड में, एक सेकंड में बल्ब द्वारा, बल्ब द्वारा व्यय की गई ऊर्जा कितनी है। ठीक है बच्चों, ये निर्भर करेगा कि बल्ब एक सेकंड में कितनी ऊर्जा व्यय कर रहा है। ठीक है बच्चों, उसी को हमने क्या कहा था, उसी को हमने इसी, इसका क्या कहा था, सामर्थ्य, सामर्थ्य या क्या कहा था, पावर। ठीक है बच्चों, एक सेकंड में वो कितनी ऊर्जा को व्यय कर रहा है। ठीक है बच्चों, चूंकि हम जानते हैं P बराबर होता है W अपॉन T, तो यहाँ पर से हम क्या कर देंगे, T को एक सेकंड कर देंगे। ठीक है बच्चों, तो हमारा P किसके बराबर आ जाएगा, W के बराबर आ जाएगा। अर्थात एक सेकंड में कितना कार्य कर रहा है, अर्थात एक सेकंड में कितनी ऊर्जा को क्या कर रहा है, व्यय कर रहा है। ठीक है बच्चों, अब इसको निकालने से पहले बच्चों जो हैं आपको जानना पड़ेगा बल्ब का प्रतिरोध, बल्ब का प्रतिरोध। ठीक है बच्चों, और हमें बल्ब का प्रतिरोध भी देखना पड़ेगा बच्चों कि बल्ब का प्रतिरोध हम कैसे निकालेंगे। ठीक है बच्चों, अब बच्चों हम आपको यहाँ पर बताएंगे, हमारे पास सामर्थ्य के या पावर के तीन फॉर्मूले हैं, P is equal to V I, दूसरा P is equal to I square R, और तीसरा फॉर्मूला है बच्चों V square upon R। ये तीन फॉर्मूले हमारे, हमारे पास हैं। पहले फॉर्मूले में आपको करंट का पता होना चाहिए, ठीक है बच्चों, दूसरे फॉर्मूले में भी आपको करंट का पता होना चाहिए, लेकिन तीसरे फॉर्मूले में ये भी हमें दिया रहता है और आर हमें ज्ञात करना, P भी हमें दिया रहता है, तो आसानी से जो है तीसरे फॉर्मूले के द्वारा हम क्या ज्ञात कर सकते हैं, बल्ब का प्रतिरोध ज्ञात कर सकते हैं। तो बल्ब के प्रतिरोध को ज्ञात करने का हमारे पास क्या फॉर्मूला आ गया बच्चों, P is equal to V square upon R। ठीक है बच्चों, और यहाँ पर बच्चों V नियत रहता है, ये भी नियत रहता है। और इंडियन स्टैंडर्ड के अनुसार जो हैं हमारे जो भारत में जो हैं ये जो है लगभग 220 वोल्ट पर हमारे अप्लायंसेस काम करते हैं। कितना होता है? 220 वोल्ट होता है बच्चों, ठीक है। तो अब आप क्या कहेंगे बच्चों, P inversely proportional R, ठीक है बच्चों। इसका मतलब ये हो गया कि जिसका प्रतिरोध, ये जो पावर, सामर्थ्य, सामर्थ्य या शक्ति उसको कहेंगे पावर, पावर बल्ब के, बल्ब के, ये देखो बच्चों, बल्ब के, बल्ब के प्रतिरोध, बल्ब के प्रतिरोध पर निर्भर करती है, निर्भर करती है, ठीक है बच्चों। किस पे निर्भर करेगी बच्चों? ये बल्ब का कितना प्रतिरोध है उस पे निर्भर करेगी, ठीक, ठीक है बच्चों। बल्ब का कितना प्रतिरोध है उस पे ये क्या करेगी, निर्भर करेगी कि बल्ब का कितना प्रतिरोध है, ठीक है बच्चों। तो यहाँ पर जो है सामर्थ्य किस पे निर्भर करेगी, बल्ब के प्रतिरोध पर निर्भर करेगी, ठीक है बच्चों। यहाँ पर हमने आपको बता दिया। अब ये देखो कैसे निर्भर करेगी, इनवर्सली, उल्टा अनुपात है, अर्थात अगर प्रतिरोध बढ़ेगा, प्रतिरोध बढ़ने पर, यहाँ पर लिख देता हूँ बच्चों मैं, प्रतिरोध बढ़ने पर शक्ति या सामर्थ्य या पावर, पावर क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। ये बढ़ेगा तो ये क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, तथा प्रतिरोध घटने पर बढ़ जाएगी, ठीक है बच्चों। अगर ये प्रतिरोध क्या होगा, कम होगा, ठीक है बच्चों, तो ये पावर बढ़ जाएगी, और प्रतिरोध अगर क्या होगा, अधिक होगा, तो ये पावर क्या हो जाएगी, घट जाएगी, ठीक है बच्चों। अब हम आपको एक बल्ब बना देते हैं, उसका प्रतिरोध हम यहाँ पे निकालते हैं, ठीक है बच्चों। एक बल्ब हमने यहाँ पर बना दिया, उसका प्रतिरोध हमने ज्ञात करना है। इस प्रकार से बच्चों एक बल्ब हम यहाँ पर बना रहे हैं, ये देखो बच्चों। और इस बल्ब में क्या लिखा रहता है बच्चों, 220 वी और 100 डब्ल्यू, ये लिखा रहता है बल्ब पे। तो इसका क्या मतलब हुआ, इसका मतलब हुआ कि विभवांतर जो है कितना वोल्ट है, 220 वोल्ट है, और उस बल्ब की पावर कितनी है, सामर्थ्य कितनी है, हंड्रेड क्या है, वाट है। ठीक है, ठीक है बच्चों, कितने वाट है उसके, हंड्रेड वाट है। तो कौन सा फॉर्मूला लगा देंगे बच्चों, हम कौन सा फॉर्मूला उसका फॉर्मूला निकालना है बच्चों। तो यहाँ से चूंकि जो है, चूंकि फॉर्मूला क्या है, P is equal to V square upon R है, इसका मतलब क्या हुआ बच्चों, P into are बराबर we square हुआ, तो आर बराबर कितना हो जाएगा, we square. ये देखो बच्चों, we square upon कितना हो जाएगा, P हो जाएगा। तो यहाँ से 100 वाट के बल्ब का प्रतिरोध मैं निकाल देता हूँ। तो V कितना है बच्चों, 220 गुणा 220 और बटे कितना हो जाएगा बच्चों, ये 100 हो जाएगा। ठीक है बच्चों, बटे कितना हो जाएगा, ये 100 हो जाएगा। तो इससे कैंसिल हो गया, इससे कैंसिल हो गया, इससे कैंसिल कैंसिल। तो आर की जो वैल्यू हमारे पास आती है, आर की जो वैल्यू आती है हमारे पास आती है, ये आती है 484 ओम। ठीक है बच्चों, इस प्रकार से जो है बच्चों हमने ये उदाहरण इसलिए बताया क्योंकि जो है बल्ब का प्रतिरोध निकालने के लिए जो है आप किस फॉर्मूले का प्रयोग करेंगे, are is equal to, ये देखो R is equal to V square upon P का यहाँ पर आप प्रयोग करें। अब बच्चों अप्लायंसेस को हम दो प्रकार से परिपथ में लगाते हैं उपकरणों को। यहाँ तो बल्ब को लगाना है। पहला है श्रेणी क्रम, श्रेणी क्रम, ठीक है बच्चों, इन सीरीज, ठीक है बच्चों, इन सीरीज। तो पहले मैं इसी को बता दूं बच्चों आपको। देखो बच्चों, हमारे पास ये बल्ब हैं, एक बल्ब ये है, एक बल्ब ये है और एक बल्ब ये है। ठीक है बच्चों, हमारे पास तीन बल्ब हैं। इसको हम 220 के मेन से जोड़ देते हैं, तीनों बल्बों को जिस 220 मेन से जोड़ देते हैं। ठीक है बच्चों, ये पहला बल्ब हो गया, ये दूसरा हो गया, ये तीसरा हो गया। ठीक है बच्चों, तो इसमें क्या होगा बच्चों, करंट जो है सब में एक ही फ्लो होगी। ये देखो बच्चों, करंट सब में है एक फ्लो होगी। देखो बच्चों, और ये काम कितने पे करेंगे, कितने पे काम करेंगे सभी, 220 वोल्ट पर ही ये तीनों बल्ब क्या करेंगे बच्चों, काम करेंगे। पहले की पावर क्या है, P1 है, दूसरे की पावर P2 है, तीसरे की P3 है। ठीक है बच्चों, मान लीजिए पहले बल्ब, जो पहला बल्ब है वो 40 वोल्ट का है, दूसरा बल्ब जो है हमारे पास ये 60 वोल्ट का है, और तीसरा बल्ब जो है हमारे पास जो है वो 100 वोल्ट का है। ठीक है बच्चों, हमारे पास जो है ये तीन बल्ब हैं। ठीक है बच्चों, अब हम इससे व्यय हुई ऊर्जा को ज्ञात करेंगे। तो श्रेणी क्रम में, श्रेणी क्रम में P is equal to I square R इस फॉर्मूले का आप प्रयोग करेंगे, क्योंकि जो है बच्चों इसमें धारा क्या है, समान है। ठीक है बच्चों, और आर का फॉर्मूला, आर तो हमने पहले से बता रखा बच्चों, आर इनवर्सली प्रोपोर्शनल पी। ये बच्चों ये फॉर्मूला श्रेणी क्रम के लिए भी वही होगा और समांतर क्रम के लिए भी वही होगा। लेकिन यहाँ पर देखो बच्चों, पहले बल्ब का प्रतिरोध कितना हो जाएगा, पहले बल्ब की पावर कितनी हो जाएगी, पी वन बराबर आई तो समान है बच्चों, आई तो क्या है, समान है, आई स्क्वायर आर वन. ठीक है बच्चों, दूसरे बल्ब का कितना हो जाएगा, पी टू बराबर कितना हो जाएगा, आई स्क्वायर are to. और तीसरे का कितना हो जाएगा बच्चों, तीसरे का कितना हो जाएगा, आई स्क्वायर आर थ्री. अब बच्चों आप बताएंगे, ये देखो आर किसके इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, पी का। अगर पी बढ़ेगा तो आर कम हो जाएगा। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर जो है हमें पी वन पी टू कितने दे रखे हैं, पी वन पी टू यहाँ पर हमें ये चालीस वाट का दे रखा है। ठीक है बच्चों, ये चालीस वाट का दे रखा है, ये साठ वाट का दे रखा है और ये सौ वाट। चलो बच्चों हम इसको डैश कर देते हैं, क्योंकि ये तो जो है इतने पर तो वर्क कर सकता है, ये उसके द्वारा एक सेकंड में व्यय, इसको हम डैश के रूप में लेते हैं। ठीक है बच्चों, अब बच्चों यहाँ देखिए सौ वाट का बल्ब है, तो सौ वाट का बल्ब है, उसकी सबसे ज़्यादा पावर है, तो उसकी क्या होगी, सबसे कम जो है आर होगा। तो सबसे कम आर होगा तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर जो है पी थ्री, पी वन को लीजिए, पी वन का कितना वाट है बच्चों, चालीस वाट है, ये चालीस होगा तो सबसे कम है, तो इसका प्रतिरोध सबसे ज़्यादा होगा। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पर जो है P one greater than P two dash greater than P three dash. ठीक है बच्चों, तो सबसे ज़्यादा जो है ऊर्जा कौन व्यय करेगा बच्चों, चालीस वाट का बल्ब। ठीक है बच्चों, क्योंकि चालीस वाट के बल्ब का प्रतिरोध सबसे ज़्यादा आएगा। ये देखो चालीस वाट का बल्ब है ना बच्चों, ये चालीस वाट का बल्ब कम है तो ये क्या आएगा, ज़्यादा आएगा। अगर ये ज़्यादा आएगा तो ये क्या जाएगा, ज़्यादा आएगा। तो इसमें क्या होगा, सबसे ज़्यादा, सबसे ज़्यादा चालीस वाट का बल्ब चमकेगा। ठीक है बच्चों, अर्थात सबसे कम पावर वाला बल्ब। ठीक है बच्चों, सबसे कम पावर श्रेणी क्रम में ये हो गया बच्चों, श्रेणी क्रम में सबसे कम पावर वाला बल्ब सबसे अधिक चमकेगा। क्योंकि क्योंकि क्यों बच्चों, ये उसका प्रतिरोध, उसका प्रतिरोध सबसे, ये देखो बच्चों, उसका प्रतिरोध सबसे ज़्यादा होगा। ठीक है बच्चों, तो श्रेणी क्रम में क्या होगा, जो बल्ब जो है सबसे कम वाट का है वो सबसे ज़्यादा चमकेगा, क्योंकि उसका प्रतिरोध क्या आएगा, ये देखो इस सूत्र के अनुसार उसका प्रतिरोध क्या आएगा, सबसे ज़्यादा आएगा, और उसकी पावर क्या हो जाएगी, कंजम्पशन जो पावर है वो सबसे ज़्यादा हो जाएगी बच्चों। ठीक है बच्चों, अब दूसरा है समांतर क्रम। समांतर क्रम, ठीक है बच्चों, इन पैरेलल। ठीक है बच्चों, अब हम पैरेलल में, चलो बच्चों हम यहाँ पर दो बल्ब जोड़ देते हैं, तीन में आपको थोड़ा दिक्कत हो रही है, दो बल्ब हम यहाँ पर जोड़ देते हैं। एक बल्ब हमने ये जोड़ दिया है, ठीक है बच्चों, ये दिखाई दे रहा है बच्चों आपको, और दूसरा बल्ब हमने इस प्रकार से जोड़ दिया है, ये दूसरा बल्ब हमने जोड़ दिया है, ये देखो बच्चों, और इसको हम जो है स्रोत से जोड़ देते हैं। ठीक है बच्चों, इस प्रकार से हमने इसको सोर्स से जोड़ दिया, V is equal to दो सौ बीस वोल्ट। ठीक है बच्चों, इस प्रकार से हमने इसको जोड़ दिया। पहले की पावर ये P1 मान लीजिए जो है ये 100 वाट का है, और ये जो P2 है, P2 मान लीजिए 60 वाट का है, तो कौन चमकेगा ये अब आपको ये देखना है बच्चों इसमें। ठीक है, दो। अब देखो बच्चों, ये सोर्स से धारा जाएगी आई, यहाँ पर आई बढ़ जाएगी, I one और आई टू में बढ़ जाएगी, I one और आई टू में बढ़ जाएगी। तो अब किस फॉर्मूले का प्रयोग करेंगे बच्चों, थोड़ा मैं लिख देता हूँ यहाँ पर किस फॉर्मूले का प्रयोग करेंगे बच्चों आप, P is equal to V square upon R। ठीक है बच्चों, इस फॉर्मूले का प्रयोग आप समांतर क्रम में करेंगे। ठीक है बच्चों, और फिर हम बोल रहे हैं आर इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है बच्चों किसका, P का। अब बताओ यहाँ पे, यहाँ पर आप हमें ये बताएंगे 100 वाट के बल्ब का, 100 वाट का बल्ब है ये, 100 वाट का, तो इसका, इसका प्रतिरोध कम आ जाएगा।
और 60 वाट, ये 60, ये कम है, ये कम बटे में रहेगा तो ये, ये क्या हो, ज़्यादा हो जाएगा। यहाँ पर क्या होगा, 100 वाट का प्रतिरोध, प्रतिरोध कम तथा 60 वाट का, ये देखो बच्चों यहाँ पर दिखा देता हूँ, 100 वाट का प्रतिरोध कम, ठीक है बच्चों, प्रतिरोध कम होगा, है ना। ये देखो ये व्युत्क्रमानुपाती है, 60 वाट का अधिक होगा, अधिक होगा। अब देखो बच्चों यहाँ पर देखो, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो है अब हमने पावर कंजप्शन निकालनी है, तो पावर कंजप्शन कितनी हो जाएगी पहले के लिए बच्चों, पहले के लिए क्या हो जाएगा, ये जो है P1 मान लेते हो, P1 बराबर कितना हो जाएगा बच्चों, we square बटे आर वन, साठ वाट के लिए हो जाएगा। और 40 वाट के लिए कितना हो जाएगा, P2 बराबर V square upon R two. ठीक है बच्चों, यहाँ पर कौन, कौन बड़ा है, कौन बड़ा है बच्चों, यहाँ पर आर वन, आर वन किसका प्रतिरोध मानक है, पहले का प्रतिरोध मानक है, तो पहले का प्रतिरोध, ये देखिए ये पहले का प्रतिरोध मानक है, तो 60 वाट, 100 वाट का प्रतिरोध कम है, तो ये कम होगा तो ये क्या हो जाएगा, अधिक हो जाएगा, तो यहाँ पर P1 बड़ा हो जाएगा P2 से। ठीक है बच्चों, अर्थात 100 वाट वाला अधिक चमकेगा और 40 वाट वाला कम, 60 वाट वाला कम चमकेगा। 100 वाट का बल्ब अधिक चमकेगा, अधिक चमकेगा। ठीक है बच्चों, देखो बच्चों सूत्र अलग अलग है ना, आप नहीं समझ रहे इस बात को, सूत्र अलग अलग हैं बच्चों। यहाँ पर देखो, अगर आपको एक बार फिर क्लियर कराना है तो बच्चों जब हम श्रेणी क्रम लगाएंगे तो पावर का सूत्र क्या लिखेंगे, आई स्क्वायर are लिखेंगे। तो यहाँ तो प्रतिरोध डायरेक्टली डायरेक्ट आ रहा है। ठीक है बच्चों, जब आप समांतर क्रम में लगाएंगे तो प्रतिरोध कहाँ आ रहा है, बटे में आ रहा है, तो यहाँ प्रतिरोध कम होगा तो पावर बढ़ जाएगी, यहाँ प्रतिरोध कम होगा तो पावर घट जाएगी। यहाँ पर जो है इस, इस फॉर्मूले के, इस फॉर्मूले के अनुसार जो है पावर 100 वाट के बल्ब की क्या है, पावर क्या है, अधिक है, तो ये आर कम आएगा, आर, आर कम आएगा तो पी क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। और हमारे जो हैं, जो घरों में जो है जितने भी वायरिंग होती हैं, जो उपकरण होते हैं, वो समांतर क्रम में ही जोड़े जाते हैं बच्चों। बहुत बहुत धन्यवाद।